पजुशन पर जैन धरम का बहुत ही बड़ा त्योहार होता है इन आट दिनों में ना सिर्फ लोग जमिनकंद और हरी सबजियों का त्याग करते हैं बलकि बहुत सारी तपस्याई भी करते हैं धरम ध्यान में इतना व्यस्त रखते हैं खुद को कि खाना बनाने की भी फुरसत जंत नहीं होती है तो बहुत सारे लोग करते हैं उससे कि बहुत कम समय में बन जाएं क्योंकि तपस्याई कर दों काले dol Magic aang yours我 ņ ले यहां पर फटाफट बने लेकिन बिना प्यास लसुन के और बिना हरी सब्जी के बने तो नमस्कार दोस्तों मैं शिखा कुपता केजी किचन में आप सभी का स्वागत करती हूं आज मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसी रेसिपी लेके आई हूं जो कि जैन धरम के पजुशन पर्व के लिए आप आसानी से बना सकते हैं इसमें जो है समय भी कम लगेगा और हरी सब्जी और जमिन कंद का हम बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं तो यहां पर सबसे पहले रेसिपी जो है हम बनाने वाले हैं वह हैं चने की सब्जी की तो आप इसमें एक चिम्टी जितना मीठा सोडा भी डाल सकते हैं तो यहां पर नमक डाल दिया है डखकन लगाकर हम इसे दो चार सीटी देंगे और इसको हमने गैस पर रख दिया है तो यहां पर जब तक हमारा चने बॉल होते हैं हमें ग्रेवी बना लेते हैं तो एक से टेट कर्टोरी जितना दई लिया है घर का बना हुआ दई है इसके अंदर हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मेर्ची का पाउडर, धनी का पाउडर, हल्दी का पाउडर डालेंगे एक चोथा ही चम्मा जितना या इससे थोड़ा सा जादा साथ में नमक डालेंगे स्वाड के हिसाब से अब जो है दही की ग्रेवी वाली सबजियां राजेसान में बहुत बनती है प्याज लसुन की ग्रेवी वाली सबजियां बहुत कम बनती है तो दही के ग्रेवी के अंदर सूखा पुदिने का पौडर अवशे डालते हैं जिसे इसका स्वाथ बढ़ जाता है तो यहाँ पर सूखे पुदिने का पौडर डालके दही के अंदर अच्छे से मिक्स कर दिया है अगर आप चाहें तो इसे ग्रेवी में आगे इस्तेमाल कर सकते हैं तो गैस पर रख दी है मैंने कड़ाई और चने हमारे अच्छे से बॉइल होने के बाद में हम इसको एक तरफ रख देंगे और कड़ाई के अंदर डाल दिया है 1-1.5 चमच इतना तेल यह तेल जो है हमने 1-1.5 चमच दाल वाला जो चमच होता है वो लिया है और साथ में इसके अंदर जीरा और हींग डाल दी है और यहाँ पर हमने तोड़ी सी मिर्ची डाली है क्योंकि रंगत अच्छी आएगी जब तेल गरम हो जाएगा और मिर्ची डालते ही तुरंत हमें दही डाल देना है जो हमने तयार करके रखाता और एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे दही को तेल के अंदर गरम तेल के अंदर और उसके बाद आज को थोड़ा धिमी करके एक-दो मिनट पकाएगे जब दही है हमारा अच्छे स पक जाएगा तब निपे जहां दर copied डालते हं और एक कटोली जितना झाम निटरण गर्षी प्रफिट करके दाएगे रखात है जो हम दही दाल तेल के आफ़ दोपार बाम से जबशा बार करने ऐखे ले दो पाउडर की पाउडर डाल चूर के पाउडर की ही baru तो यहां पर एक चम्जी यासे फिर ने चिमिता है यहां पर सब्जी पक गई है यहां पर आटे को डालने के बाद 2-5 मिनिट हमने स्कौर पकाया है और यह सब्जी हमारी चने की फटाफट से बनके तयार हो गई है कैसी लगी आपको यह चने वाली सब्जी की रेसिपी जो की बिल्कुल नए तरीके से मैंने बनाई है तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताईएगा अब जो है हम दूसी रेसिपी बनाने वाले हैं वो है कोर्मे की पूरी जिसे राधसान में कोर्मे की पूरी बोलते हैं कई जगह पर मूंग डाल की पूरी या फिर चूरी की पूरी भी कहते हैं ये भी हम बिना लसुन, प्याज और हरी मिर्च और धनिये के बनाने वाले हैं, बिल्कुल हरी सबजी का इस्तेमाल हम नहीं करने वाले हैं, तो मूंग डाल की पूरी बनाने के लिए यहाँ पर जो है मैंने एक कप मूंग डाली है, यह चार लोगों के लिए परियाप्त तो यहाँ पर मूंग डाल को चाहे तो आप मिक्सी में दरदरा पीख सकते हैं, पाकी कोर्मा गटी यानि जो हातों से घटी चलाते हैं पत्थर की जो होती है, उससे बनाते हैं हमारे राजसान के अंदर, तो यह उस तरीके की चूरी है, चाहे तो मिक्सी में आप इसको पल् पानी के साथ में धोते वक्त बह जाएगी, तो चलनी में डाल के नीचे रख दीजेगा चलनी को और पानी सारा इसके ओपर जो पेस्टेसाइज या फिर केमिकल होंगे वो निकल जाएंगे, इसके बाद जो हमने आदे घंटे बिगो के रखा था, आदे गंटे के बाद में जो हमने बिगी हुई दाल, थोड़ी से पानी के साथ मेली है, क्योंकि दाल जब भीगती है, तो काफी सारा मौश्यर एब्सॉर्व कर लेती है, तो दाल अच्छे से भीगनी चाहिए, आदे घंटे से ज़्यादा समय लगे, तो आप आदे घंटे से ज़्यादा समय भी ले यहाँ पर जो है, मैंने इसके अंदर डाला है, काली मिर्ची का पाउडर, साथ में मैं इसके अंदर थोड़ी सी हिंग डालने वाली हूँ, इसके अंदर और धन्य का पाउडर डाला है, सुखा धन्य का पाउडर जो होता है, वो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ताजा धन्य याम इस्तिमाल नहीं करने वाले हैं। vert, काली मिर्च और जो तिका बनाएगा वही इस पराटो को स्वाधिस्ट बनाएगा। च्वात के एंदर नमक डाला डाला रहे तो इसमेरी सामगरी को हम नेल सारी सामगरी को हमने डालने के बाद में आटा इसके अंदर डालेंगे तो यहाँ परक्तोर कर्लिध की लिए अगर हैं उसके सामगरी को निए इसके संदर करना हो struggle आटा डालने के बाद में आपको इसके अंदर पानी नहीं डालना है और जो हमने दाल भिगो के इसके अंदर इस्तिमाल की है उसी के moisture से आटा अच्छे से गून के तयार हो जाएगा और आटा गूनते वक जो है थोड़ा सा मिसके अंदर तेल डाल देंगे एक चम्म जितना हम सूखा आटा लगा के इसको गोल गोल पूरी के अंदर जैसे हम रोटी बनाते हैं वैसे बेल देंगे तो पतली मोटी जैसे पराठे आपको बनाने हैं वैसे बना सकते हैं तो यहाँ पर हमने कोर में की पूरी बना दी है गैस पर मैंने रख दिया है तवा और तवे के अंदर गरम होने के बाद मैं तवे को उसके बाद पराठा आप डाल देंगे और इसको दोनो तरफ से सेक देंगे दोनों तरफ से अच्छे से एक बार सीख जाएगा उसके बाद जो है हम तेल घी या फिर बटर जिसमें आप सेखना चाहें वैसे सेख सकते हैं यहां पर मैंने तेल का इस्तेवल किया है और तेल को एक तरफ लगाने के बाद जो है इसको इस तरीके से लकड़ी का जो आता है शेखने वाला उससे हम सेखेंगे ताकि पराटे हमारे कुरकुरे से बन के तयार होए और इसके बाद जो है दोनों तरफ से यह पराटे आप भी पूड़ाने में स्वादिस्त होते ही हैं लिए हेल्दी होते हैं तो यह पराटे की रेसिपी आपको कैसे लगती हैं कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइगा तो यह दूसरी रेसिपी हमने मुंग दाल के पराटे की यानि कोर में की पूरी की बनाती है अब जो रेसेपी में आप लोगों के लिए लिए आई हूँ बहुत ही कम समय में बन के तयार हो जाएगी और इतनी स्वादिस्ट बन के तयार होगी कि आप इसे नॉर्मल डे में भी यानि पजोशन के अलावा भी कभी भी बनाने की जो है इच्छा करेंगे तो यहाँ पर मैं है किजटी और पुला बनाने में इस्तेमाल करती हूँ तो यहाँ पर जो है एक कप जितने बासमती राईस लिए है और इनको 4 लोगों की फै़ेमीली के लिए इनफ बहुत हैं तो यहाँ पर ने का आदे में चलन आपामने से देला चावल कुh और नौटे एक लाँ में द गटे भी स्मूझ से बनके तैयार हो नमक डाल देंगे अदेखिए कस ज trades बॉड, कश्मीरी लाल मिर्ची, पाउडर कावडरह थे हादा क्यों हम दिनकी लाखिवा, पाउडर मिर्च यह क्राईयार थे? एक चिम्टी जितना काली मिर्च का पाउडर डाला है और एक चुताई चम्मच जितना मैंने इसके अंदर अजवान डाला है एक बड़ा चम्मच जितना हम इसके अंदर तेल डाल देंगे और साथ में हम इसके अंदर थोड़ा सा पुदिने का पौडर डाल देंगे पेशन की कोई भी रेसिपी बनाते हैं तो अगर आप एक चिम्टे जितना भी पुदिने का पौडर उसके अंदर डाल देते हैं तो स्वाज दुगुना हो जाता है एक बड़ा चमच इसके अंदर दही डाल देंगे दही डालने से गट्टे हमारे बहुत ही पोसरे यानि बहुत ही नरम बन के तयार होते हैं यानि बहुत अच्छे गट्टे हमारे स्वाद में बनेंगे एक चमस दही डालने के बाद में मैंने आटे को जो है दही के पानी के साथ में ही नीड किया है थोड़ा थोड़ा पानी डालना है दही का और उसके बाद जो है गटे का आटा जो है आपको लगाना है एक चमस तेल डालके आटे को हमें बिल्कुल चिकना कर देना है आटा हमार जो है चिपकना नहीं चाहिए हाथों से उतना चिकना हो जाना चाहिए हाथों पर तेल लगाके गट्टे के आठे को जो हम एक बार अच्छे से नीड कर देंगे और इसके बाद चोटे चोटे पेड़े बनाने के बाद में तो लंबी लंबी जो है आपको गट्टे की बॉल्स बना देनी है और उसके बाद जो है इनको हम कट करने वाले हैं आगे तो सारी जो गट्टे की हमने इस तरीके से लंबी लंबी बॉल्स बना दी है चाकू की मदद से इस तरीके से गट्टे को आप काड सकते हैं तो अब आप जो है वीडियो में आगे देखेंगे कि एक सीटी के अंदर ही हम यह पुलाव बनाएंगे और आदे गंटे के अंदर ही सारी प्रिपेशन जो है आप करके तयार कर सकते हैं गट्टी के किचडी बहुत ही स्वादिस्ट अब यहां पर एक बड़ा चमच मैंने तेल डाला है क्योंकि हमने एक कप जितने चावल यह थे तो एक बड़ा चमच यानि दाल का जो चमच होता है गोल वाला वो हम एक बड़ा चमच भर के लेंगे तेल उसके अंदर जो है हम जीरा डाल देंगे तेल के अंदर और साथ में म सब्सक्राइब के ओझे अरशे के हल्डी व्यार दालें सब्सक्राइब करने के दि मिर्ची में पृत्ते और दो ऑमाइब देजा में into क हडो वुम्हार के जाण दो हम इसके देखना है। मैंने आपको पहले पुलाव की रेसिपी भी दी थी वो भी आप हमारी देख सकते हैं तो उसमें भी हमने आदे गंटे के अंदर ही पनीर का पुलाव इस तरीके से बनाया था अब जो हम इसके अंदर एक चुझा जितना गरा मसाला डाल देंगे और हमने सुखा पुदिना इसके अंदर डाल दिया है साथ में इसके अंदर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर और डाल देंगे अब पानी का आपको ध्यान डखना होगा क्योंकि हमने एक कप जितने जो हैं चावल लिये थे तो उसी से आपको नापके दो से धाई कप जितना जो चावल का हमने माप लिया था उसी कप से हमें धाई कप जितना पानी डालना है मैक्सिमम और नहीं तो आप दो कप जितना पा पूरा खतम होने देना है बीच में आपको सीटी को खोलने की जरूत नहीं है और प्रैशर पूरा खतम हो जाएगा तो आप देखेंगे इस तरीके से खिले-खिले लंबे से चावल हमारे बन के तयार हुए हैं चावल पूरी तरीकें से पके हैं और गट्टे भी हमारे अंदर तक पके हैं बिल्कुल खिचडी जो बन के तयार हुई है एकदम स्वादिस सी तो गटे में आपको जो है इसके अंदर वीडियो में दिखा रहे हूं बिल्कुल हमारे पक कर एकदम अच्छे से तयार हुए हैं अब जो चौती रेसिपी हम बनाने वाले हैं पजुशन पर्व क वाली हरी मुंग दाल आती है बाजार में वो आप इस्तेमाल कीजेगा और यहां पर एक कब जितनी ली है जिसको मैंने दो तिन पानी से धोने के बाद चार पांच घंटे के लिए भिगो के रखा था एक दिन पहले प्रिपेरेशन करेंगे तो रात को भिगो के रख सकते है तो यहां पर एक कब जितनी मुंग दाल को हमने दो तिन पाने से एक रात पहले भिगो के रखा था और चार-पांच घंट के लिए ही भिगोया था तो चाहे तो आप जो है इसके साथ में ही भिगो सकते हैं और नहीं तो अगले दिन सुबह भी जो है आदे गंटे के लिए पानी काप चावल तो पसे पाक्त बीचावल की देए, ने के लिए 4-5 चम्मद चाहवल भीगो दाल देंगे, मैक्सी के जहर के अंदर पानी जो निकालके मुंगदाल की दालना की पानी काफी तो वैसे नरम हो चुकी है और इक कब पानी लिया हैं वह पूरनेही डालेंगे सब्सक्रांक पैस्ट निखाएं जीरे का पाउडर नमग दाल देंगे दोनों सामगरी को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब जिसमें पीसा था पानी डाल जो है यहां दो चम्मझ जितना पानी डाल के वह भी हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे और गोल हमें जो है डोसे का गोल जैसा बन के तयार होता है वैसे ही बनाएंगे यह घर पे बना हुआ दई है इसके रेसिपी आपको जो है अगर चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा दही का इस्तिमाल हम चटनी में करने वाले हैं मैं घर पर ही दही बनाती हूँ और जो है मिर्ची से कैसे बनाती हूँ अगर यह रेसिपी आपको जाननी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा यहाँ पर जो है मैंने चार चम्मा जितना नारियल का पाउडर डाल दिया है मिक्सी की जहार में साथ में मैंने इसके अंदर डाली है चार चम्मा जितनी ही मुफली और साबूत काली मिर्ची डाल दी है मैंने यह चटनी जो है नारियल के पाउडर और मुफली के साथ में ब तो ये सामग्री को मिक्स करके जो है हमें चटनी बनानी है तो मिक्सी के कार वियर को सब्सक्रील कशतीक कर दिए आयो है यो नाइनी में ततनी के लिए ट कईbayर का पार देखे सकते साम जेंगे तवे तवे को गरम होने के बाद में पानी के चीटे देजिए और उसके बाद गोल को दो चम्मस डालके उसको इस तरीके से फैला देना है जो भी नीचे से पूरी तरीके से सिखने लग जाएगा तब हम थोड़ा सा घी डाल देंगे तो घी से डोसा हमारा काफी क्रिस्पी बन के तयार होगा घी की जगे बटर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं यहां पर जो है मैंने इसके अंदर सीजनिंग के लिए डाली है सिर्फ चिली फ्लैक्स और इसके बाद जो हैं हम दूसरा डोसा भी इसी तरीके से बना देंगे तो यह डोसा खाने में बहुत स्वाधिस्ट होता है बहुत ही फटाफट से बन के तयार हो जाता है पाजोशन परव में यह रैसिपीज जो है बहुत आसानी से बन के भी तयार हो जाती है और बच्चो को भी इस तरीके से पसंद आने वाली है तो नए नए तरीके से आप यह रैसिपीज बना सकते हैं यानि चार recipes मैंने बताई है comment box में मुझे बताईगा कि चारो recipes आपको कैसी लगी position परवक के लिए मैं दूसरी और नई recipes लाने वाली हूँ तो मुझे comment box में बताईगा कि और कौन सी recipes आपको चाहिए मिलते हम किसी नई वीडियो के साथ में तक अपना ख्याल रखिए टेक केर बाई